हेलो स्कॉलर्स, मैं हूं मोहिनी और स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल EducationThatINSPIRES पर। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे June 2019 के Question 41 से 60 तक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 41 है, from the list of the statements given below identify the main characteristics which are related with leader member exchange theory. So मैं यहाँ आपको बता दूँ, लीडर मेंबर एक्सचेंज थ्योरी जो है वो नेतृत्व के सिद्धांतों में से एक है, यानी कि प्रिंसिपल्स ऑफ लीडरशिप में से एक है, जिसे हम एल एम एक्स थ्योरी भी बोलते हैं, लीडर मेंबर एक्सचेंज थ्योरी, और हिंदी में इसे नेता सदस्य विनिमय सिद्धांत बोला जाता है। यहाँ पर मैंने आपको क्वेश्चंस दोनों ही लैंग्वेज में प्रोवाइड करा दिए हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में, जिससे कि आपको प्रॉब्लम ना हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब पहले इस थ्योरी के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि आपने यहाँ पर इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स बतानी है। सो इस ये जो थ्योरी है वो नेता और उसके अधीनस्थ यानी कि लीडर और उसके अंडर जो भी वर्कर या फिर मेंबर्स काम करते हैं उनके जो रिलेशन है आपस में उसको एक्सप्लेन करती है ये थ्योरी। तो ये किस तरह से एक्सप्लेन करती है वर्टिकल डायडिक रिलेशनशिप को, यानी कि लीडर और मेंबर्स के बीच में लीडर टॉप पर होता है और जो मेंबर्स होते हैं वो उसके अंडर काम करते हैं, तो इसलिए इसे वर्टिकल डायडिक रिलेशनशिप कहा गया है। डायडिक इसलिए क्योंकि दो से ज़्यादा व्यक्तियों के बीच में ये रिलेशनशिप के को एक्सप्लेन करती है ये थ्योरी। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा वर्टिकल डायडिक रिलेशनशिप को एक्सप्लेन करती है और नेता और मेंबर यानी कि लीडर और मेंबर्स के बीच के रिलेशनशिप को ये एक्सप्लेन करती है। सो यहाँ पर इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होंगी वो आपने बतानी है। Views leadership as a process, नेतृत्व को एक प्रक्रिया के रूप में देखना, ये भी इसकी कैरेक्टरिस्टिक है। और focuses on the vertical dyadic relationship, यानी कि जो अभी मैंने आपको बताया दो से ज़्यादा व्यक्तियों के बीच वर्टिकल रिलेशन को ये एक्सप्लेन करती है ये थ्योरी। ठीक है, और थर्ड है explains the effects of leadership on members, team and organisation. जो भी मेंबर्स हैं, टीम है और संगठन है, उसके ऊपर लीडरशिप का क्या प्रभाव पड़ रहा है उसको ये एक्सप्लेन करती है। इसके बाद आता है E, points out what strengthens and weakens the leadership dynamics, यानी कि नेतृत्व गतिशीलता को क्या चीज़ उसे मजबूत बनाती है और क्या चीज़ उसे कमज़ोर करती है, ये चीज़ें वो ये थ्योरी एक्सप्लेन करती है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका आंसर होगा A B C and E, second is the right answer. Next question देखते हैं। नेक्स्ट है question number 42, according to Bruner discovery approach is a must for learning with component of which of the following. तो ब्रूनर के अनुसार खोज उपागम निम्नलिखित में से किस घटक के साथ सीखने के लिए आवश्यक है। सो फ्रेंड्स, ब्रूनर ने जो अपनी थ्योरी दी थी उसका नाम था कॉग्निटिव कंस्ट्रक्टिविस्ट लर्निंग थ्योरी। ठीक है, ये एक अधिगम सिद्धांत में से एक है जिसे कि हम जब लर्निंग थ्योरीज को डिस्कस करेंगे तब वहाँ पर डिटेल में करेंगे। तो इसकी जो थ्योरी है उसमें इन्होंने डिस्कवरी अप्रोच को महत्वपूर्ण माना, यानी कि बच्चा जो भी कुछ सीखता है वो डिस्कवरी करके अगर वो सीखता है तो ज़्यादा सीखता है, बजाय उसके वो क्लास के वो क्लास में पैसिवली बैठा रहे, उसके बजाय वो जब अपने लर्निंग एनवायरनमेंट को एक्सप्लोर करता है, ज़्यादा से ज़्यादा डिस्कवरी करता है, तब वो बच्चा ज़्यादा सीखता है। तो यहाँ पर उन्होंने एक स्कैफोल्डिंग का भी कॉन्सेप्ट दिया था, जिसका अर्थ होता है एक टेम्पररी सपोर्ट देना। बच्चा अगर कोई भी चीज़ सीख रहा है उसमें टेम्प्रोरी टेम्परेरी हेल्प कर देना या फिर सपोर्ट प्रदान करना सिर्फ कुछ टाइम के लिए, वो कहलाता है स्कैफोल्डिंग, जिससे कि बच्चे की लर्निंग की जो स्पीड है वो बनी रहे, रुके ना। तो यहाँ पर इस चीज़ को कौन फॉलो करेगा, कौन सा ऑप्शन फॉलो करेगा ब्रूनर, ब्रूनर की डिस्कवरी को? एक्टिवेशन, मेंटेनेंस एंड डायरेक्शन। बच्चा एक्टिव होकर के सीखेगा, चीज़ों को मेंटेनेंस, चीज़ों का मेंटेनेंस करेगा और उसे एक डायरेक्शन की ज़रूरत होगी जो कि उसके किसी बड़े के द्वारा या कोई अनुभवशील व्यक्ति होगा उसके द्वारा दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number forty three. Question forty three है, A researcher intends to study the adjustment problem of students who are slum dwellers. What should be the sampling procedure used for such a study? एक शोधकर्ता है जो कि छात्रों की समायोजन समस्याओं का अध्ययन करना चाहता है जो कि स्लम एरिया में रहते हैं, ऐसे छात्रों का। तो ऐसे अध्ययन के लिए कौन सी न्यायादर्श प्रक्रिया को यूज़ करना सही रहेगा वो आपने यहाँ पर बताना है। सो फ्रेंड्स, ऐसे केसेस में हम यूज़ करते हैं क्लस्टर सैम्पलिंग का, जहाँ पर ग्रुप्स जो हैं वो पॉपुलेशन में ऑलरेडी प्रेजेंट होते हैं। यहाँ पर भी स्लम एरिया में जो बच्चे रहते हैं, स्लम एरिया एक अलग ही होता है हर सिटी में, हर राज्य में, ठीक है। तो वहाँ पर हमें ऑलरेडी स्लम एरिया में जो लोग रहते हैं वो हमें उस, उसका ग्रुप हमें बना बनाया मिल जाएगा। तो वहाँ पर हम यूज़ करते हैं क्लस्टर सैम्पलिंग। और इसमें जो हम ग्रुप सेलेक्ट करेंगे, सैम्पल जो लेंगे वो लेंगे रैंडम टेक्निक का यूज़ करके। क्लस्टर सैम्पलिंग में यही होता है कि पहले हम ग्रुप का चयन कर लेते हैं और उसके बाद उनमें से जब हम सैंपल लेते हैं वो रैंडम सैम्पलिंग के थ्रू लेते हैं। तो जो ग्रुप्स हम चूज़ करेंगे वो बाहर से तो देखने में होमोजीनियस होंगे, किसके होंगे वो स्लम एरिया के होंगे बच्चे जो हम सेलेक्ट करेंगे यहाँ पर बाहर से सेम होंगे लेकिन अंदर से कैसे होंगे, हेट्रोजीनियस होंगे, अंदर उनमें भिन्नताएँ होंगी, ठीक है। तो ये दोनों बाहर से सेम होंगे लेकिन अंदर से कैसे हैं, अलग अलग हैं, बाहर से होमोजीनियस हैं और अंदर से हेट्रोजीनियस है। तो ये विशेषता होती है क्लस्टर सैम्पलिंग की। तो फ्रेंड्स यहाँ पर 43 क्वेश्चन का आंसर होगा फोर्थ, क्लस्टर सैम्पलिंग या फिर क्लस्टर न्यायदर्श। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 44, शेहट चक्र के संबंध में सेट वन में उल्लिखित प्रक्रम को सेट दो में दिए गए उनसे संबंधित कार्यों से सुमेलित कीजिए। सो फ्रेंड्स, शेहट चक्र या फिर शेहट साइकिल ये ये एक मैनेजमेंट थ्योरी है या फिर कह सकते हैं एक मैनेजमेंट मेथड है, ठीक है। एजुकेशनल मैनेजमेंट जब आप पढ़ेंगे वहाँ पर आप इस थ्योरी को पढ़ेंगे। तो इसमें चार स्टेप्स बताए थे शेहट साइकिल में।
चार स्टेप्स बताए गए थे, कौन कौन से थे? योजना, कृत्य, जांच और कार्य, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं प्लानिंग, जिसे डिनोट करते हैं पी से। उसके बाद आता है कृत्य यानी कि डू, इसे डी से डिनोट करते हैं। उसके बाद आता है जांच, जिसे कि इंग्लिश में बोलते हैं चेक, तो इसे सी से डिनोट करते हैं। उसके बाद आता है कार्य यानी कि एक्ट, इसे ए से डिनोट करते हैं। तो इस पूरे जो चक्र है उसको क्या बोलते हैं? पी डी सी ए। ये इसके स्टेप्स होते हैं मैनेजमेंट मेथड के, जिसका नाम है शेहर्ट चक्र। ठीक है, तो इसके अंतर्गत कौन क्या क्या कार्य किया जाता है वो आपने यहाँ पर बताना है। तो योजना को हम मैच करेंगे परिवर्तन या परीक्षण का विधि निर्माण करना। विधि निर्माण किसमें करेंगे हम? जब हम योजना बना रहे होंगे उस समय पर करेंगे कि क्या क्या चीज़ कैसे कैसे होगी, पूरा उसका मेथड को बनाना। उसके बाद आता है कृत्य यानी कि डू, जो हमने मेथड बनाया है पूरा उसको कार्यान्वित करना, उसका क्रियान्वयन हम यहाँ पर करेंगे किसी भी परीक्षण का या फिर जो हम परिवर्तन करना चाह रहे हैं उसका। उसके बाद आता है जांच यानी कि चेक करना। तो यहाँ पर जो हमने परिवर्तन करने लाने की कोशिश की है या जो परीक्षण किए हैं उसके प्रभाव का प्रेक्षण करना, ऑब्जर्वेशन करना कि उसका क्या-क्या इफेक्ट रहे हैं उस परीक्षण के, वो हम थर्ड ऑप्शन में करते हैं यानी कि जांच में चेक करते हैं। उसके बाद आता है कार्य यानी कि डू, नव, इसको हम मैच कर देंगे सेकंड से और फोर्थ को मैच करेंगे थर्ड से। नव ज्ञान से परिवर्तन या परीक्षण में सुधार करना। उसके बाद लास्ट में क्या काम रह जाता है? इम्प्रूवमेंट करने का। ठीक है, जो नया ज्ञान हमें मिला है पूरा परीक्षण करने के बाद जो हमें नॉलेज मिली है उसके आधार पर सुधार करना उस चीज़ में या फिर इम्प्रूवमेंट करना। सो फ्रेंड्स यहाँ पर आंसर होगा सेकंड, ए में आएगा फर्स्ट, बी में आएगा फोर्थ, सी में सेकंड और डी में थर्ड। तो इस तरह से ये पूरा साइकिल होता है। यहाँ पर इंग्लिश में भी मैंने दिया हुआ है, इसकी पीडीएफ में अपने टेलीग्राम चैनल में अपलोड कर दूंगी, जो इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं वो इंग्लिश में देख लीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर एक चेंज कर लीजिएगा, थोड़ा यहाँ पर डू लिखना है आपने बी में, थोड़ा ये मिसमैच हो गया है। ठीक है, यहाँ पर डू आएगा और फोर्थ में यहाँ पर आएगा एक्ट। ठीक है, ये आप चेंज कर लीजिएगा या फिर जब मैं आपको पीडीएफ अपलोड करूँगी उसी में मैं इसे ठीक करके आपको दे दूंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 45 है, निम्नलिखित में, निम्नलिखित में से किस कथन से इकाई लागत के तात्पर्य को सुपरिभाषित किया गया है? इकाई लागत यानी कि यूनिट कॉस्ट। सो ये आपका ये भी मैनेजमेंट से ही रिलेटेड एक क्वेश्चन है, एडमिनिस्ट्रेशन और मैनेजमेंट से। तो इसमें जो ऑप्शन थर्ड है वो इसका राइट आंसर होगा, विद्यार्थियों की कुल संख्या द्वारा विभाजित कुल व्यय। जब हम इकाई लागत निकालते हैं तो उसमें हम चेक करते हैं कि पर यूनिट कितना कॉस्ट आ रहा है, तो उसी के लिए यहाँ पर ये फॉर्मूला टाइप से आपको बताया गया है कि विद्यार्थी की जो टोटल संख्या होगी उसको विभाजित कितने किससे करेंगे, जो टोटल व्यय है या फिर एक्सपेंडिचर है उससे हम इसे डिवाइड करेंगे, तो वो कहलाता है इकाई लागत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 46 है, इसमें फ्रेंड्स ये आपका क्वेश्चन जैसा मैंने आपको पहले भी कराया था पिछली वीडियो में, ये उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है, एनपीसी का क्वेश्चन है, तो आप ध्यान रखिएगा एनपीसी का ये क्वेश्चन है, इसे आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपने लास्ट वीडियो नहीं देखा है तो उसमें देखिए, वहाँ पर आपको बिल्कुल क्लियरली बताया गया है किस तरीके से ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो ये आपके लिए एक होमवर्क टाइप से हो जाएगा, आप इसे कोशिश करिएगा सॉल्व करने की, ठीक है। इसे हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, देखते हैं कितने लोग इसे ठीक कर पाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध दर्शन के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा प्रज्ञात्मक ज्ञान में सहायक होता है? बौद्ध दर्शन के अंतर्गत आठ मार्ग बताए गए हैं, जिसे हम अष्टांग मार्ग भी बोलते हैं। ये मार्ग किस लिए बताए गए हैं? जिससे कि व्यक्ति निर्वाण की प्राप्ति कर सके। तो इसमें भी अवस्थाएं बताई गई हैं, एक बताई गई है प्रज्ञा, दूसरी है शील और तीसरी है समाधि। सो फ्रेंड्स ये जो आठ मार्ग बताए हैं और तीन अवस्थाएं बताई हैं, इनमें से आठ मार्ग में से जो स्टार्टिंग के दो मार्ग होते हैं वो कि कौन सी अवस्था तक लेके जाते हैं? प्रज्ञा की अवस्था तक ले जाते हैं, जिसे हम कहते हैं प्रज्ञात्मक ज्ञान। जब व्यक्ति उन दो मार्गों को प्राप्त कर लेता है, अष्टांग मार्ग में से दो मार्ग प्राप्त कर लेता है स्टार्टिंग के, तो वो प्रज्ञात्मक ज्ञान को प्राप्त करता है। उसके बाद आता है शील। इसमें इन आठ में से जो स्टार्टिंग के दो हैं वो प्रज्ञात्मक ज्ञान के लिए होते हैं। उसके बाद जो तीन स्टेप आते हैं या फिर तीन मार्ग हैं वो शील अवस्था को प्राप्त करने के लिए काम आते हैं। उसके बाद जो लास्ट के तीन स्टेप हैं अष्टांग मार्ग में से, यानी कि लास्ट के जो तीन मार्ग हैं वो समाधि की अवस्था को प्राप्त करने के लिए जाने जाते हैं। तो उन अष्टांग मार्ग में से जो स्टार्टिंग के दो अष्टांग मार्ग हैं जो कि प्रज्ञात्मक ज्ञान में सहायक होते हैं, वो कौन कौन से हैं? सम्यक दृष्टि और सम्यक संकल्प। ये दोनों जो मार्ग हैं वो स्टार्टिंग के हैं, ठीक है। आई होप आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिक्षक एक पाठ्यवस्तु की क्रियान्विति हेतु उपयुक्त शिक्षण विधि का चयन करने की समस्या से ग्रस्त है। दर्शन की कौन सी शाखा उसकी इस समस्यात्मक स्थिति को अत्यधिक उपयुक्त रूप से वर्णन करेगी? सो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन हम आपको पहले करा चुके हैं। इसका आंसर आएगा सेकंड, ज्ञान मीमांसा, क्योंकि ज्ञान मीमांसा में ही हम लोग शिक्षण विधि से संबंधित जो भी समस्याएं होती हैं उनका अध्ययन करते हैं या उनको उनका समाधान करने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 49 है, the focus of concern of sociology of education in classical approach has been on. इसे एक बार हिंदी में देख लेते हैं। प्राचीन दृष्टिकोण में शिक्षा के समाजशास्त्र की अवधारणा का ध्यान रहा है। तो फ्रेंड्स इसका आंसर होगा कक्षा संघर्ष समाधान, यानी कि क्लास कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन। क्लास में जो कॉन्फ्लिक्ट चलता है उसके उसके समाधान के लिए ही जो शिक्षा का समाजशास्त्र है वो प्राचीन काल से उसका ध्यान इसी चीज़ पर रहा है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है आपका, हाइपोथेसिस टेस्टिंग से रिलेटेड है ये क्वेश्चन।
In randomly constituted two groups, experimental and control, a researcher obtains the following results after using a parametric t-test. Value of t is 3 and 4 n, uh, n 300. On the basis of this evidence, which decision in respect of substantive, uh, research hypothesis and the null hypothesis will be justified? So friends, आपको पता है दो तरह की हाइपोथेसिस होती हैं, null hypothesis and alternative hypothesis, जिसे हम रिसर्च हाइपोथेसिस भी बोलते हैं। सो, हम जब चेक करते हैं, हम नल हाइपोथेसिस को चेक करते हैं, uh, उसे चेक करते समय हम देखते हैं कि हमारी जो कैलकुलेटेड वैल्यू है, अगर वो वैल्यू हमारी टेबुलेटेड वैल्यू से कम आती है तो हम अपनी नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर लेते हैं, और अगर कैलकुलेटेड वैल्यू टेबुलेटेड वैल्यू से ज़्यादा आती है तो हम अपनी नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट करते हैं, कर देते हैं। अब देखते हैं, इसे देखिए, पहले आप ये देखिए कि टेबुलेटेड वैल्यू कौन-कौन सी होती हैं। टेबुलेटेड वैल्यूज़ होती हैं 5% के लिए होती है one plus minus one point nine six, ठीक है, plus minus one point nine six, और 1% के लिए यही टेबुलेटेड वैल्यू होती है plus minus two point five eight, ये हमारी होती हैं टेबुलेटेड वैल्यूज़। अब हमने जो वैल्यू कैलकुलेट की है वो कितनी आई है, 3 आई है, ठीक है। तो अगर हमारी कैलकुलेटेड वैल्यू टेबुलेटेड वैल्यू से ज़्यादा है तो हम क्या करेंगे, अपनी नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर हम, मैं कर्व के थ्रू आपको समझाने की कोशिश करती हूँ। ये जो एरिया है ये हमारा है 5% का, ठीक है, 5% यानी कि one minus one point nine six से प्लस वन पॉइंट नाइन सिक्स तक, ये हमारा है एक्सेप्टेंस एरिया। अगर टेबुलेटेड वैल्यू इससे बाहर जाती है यानी कि इससे ज़्यादा होती है तो वो रिजेक्ट हो जाएगी हमारी नल हाइपोथेसिस। इसी तरह से अगर हम 1% पर चेक करते हैं यानी कि माइनस टू पॉइंट फाइव एट से लेकर प्लस टू पॉइंट फाइव एट तक अगर हम चेक करते हैं तो अगर हमारी ये कैलकुलेटेड वैल्यू अब भी देखिए इससे ज़्यादा ही आ रही है, ठीक है, कैलकुलेटेड वैल्यू टेबुलेटेड वैल्यू से ज़्यादा आ रही है, तो अब भी हम इसे रिजेक्ट ही करेंगे, इन दोनों ही परसेंटेज पर हम इसे रिजेक्ट करेंगे। सो फ्रेंड्स, आपको आंसर पता चल रहा होगा कि rejecting the null hypothesis and accepting the research hypothesis. जब हम रिसर्च नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट करते हैं तो रिसर्च हाइपोथेसिस ऑटोमेटिकली एक्सेप्ट हो जाती है। सो यहाँ पर राइट आंसर होगा फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 51 है, for the use of online libraries in an effective manner which of the following poses a potential threat to quality. एक प्रभावी तरीके से ऑनलाइन पुस्तकालयों के उपयोग के लिए निम्न में से कौन गुणवत्ता के लिए संभावित खतरा पैदा करता है? सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आंसर होगा fourth, lack of technical skill of the user.
जो इन ऑनलाइन पुस्तकालयों को यूज़ करना, करने वाला है उसे यूज़ करना ही नहीं आएगा तो सबसे ज़्यादा गुणवत्ता इसी चीज़ से गिरेगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 52 है, किसी शोधपरक अध्ययन में तीन स्वतंत्र चरों यथा लिंग, परिवार की सामाजिक आर्थिक स्थिति और नियंत्रण को संस्थिति का प्रभाव सुनिश्चित किया जाना था। अंतराल मापनी का प्रयोग करते हुए आश्रित चर का मापन किया गया। इस प्रदत्त के सामाजिक अध्ययन विषय के निष्पादन पर निम्नलिखित में से कौन सी सांख्यिकीय प्रविधि उपयुक्त मानी जाएगी? सो फ्रेंड्स, इसमें यूज़ किया जाएगा एफ टेस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 53 है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन मानव पूंजी सिद्धांत से संबंधित है? मानव पूंजी सिद्धांत को आप पढ़ेंगे मार्क्सवाद में, क्योंकि मार्क्स ने इस सिद्धांत को दिया था। मार्क्स का मानना था कि उत्पादन के लिए सबसे महत्वपूर्ण होता है मानव श्रम, जिस वजह से उन्होंने मानव को ही पूंजी की संज्ञा दी है। मानव पूंजी का अर्थ है, मानव पूंजी क्या होती है? यह एक प्रवीणताओं यानी कि दक्षताएं जो होती हैं और ज्ञान, सामाजिक तथा व्यक्तिगत विशेषताओं का विशेषताओं का सामूहिक स्टॉक है, या हम ये कह सकते हैं कि इन सब चीज़ों का एक समूह है मानव पूंजी। So second is the right answer. Next question देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 54 है, इसमें अभिकथन दिया गया है, भावनात्मक रूप से बुद्धिमान बच्चे समस्या को हल करने में अच्छे पाए जाते हैं। इसका कारण दे रखा है, भावनात्मक बुद्धिमत्ता का अर्थ है कि भावना को एकीकृत और प्रबंधित करने की क्षमता। सो फ्रेंड्स, ये बिल्कुल सही कहा गया है, अभिकथन में भी सही कहा गया है और इसके रीज़न में भी, और जो रीज़न दिया गया है वो इसी अभिकथन का सही रीज़न है, इसकी व्याख्या करता है। क्योंकि भावनात्मक रूप से जो बच्चे बुद्धिमान होते हैं वो समस्याओं को बहुत अच्छे प्रकार से सोल्व कर, कर सकते हैं, क्योंकि भावनात्मक भावनात्मक बुद्धिमत्ता का अर्थ ही ये होता है कि भावना को एकीकृत करना और उन्हें अच्छे से मैनेज करना। जो बालक इस काम को कर सकता है वो किसी भी समस्या को आसानी से हल कर सकता है। सो इसका राइट आंसर होगा दोनों ए और आर सही हैं और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। First is the right answer. Next question देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 55 है, स्वप्नों, विमत और उद्घोष से रहित शैक्षिक पद्धति निष्पक्ष और समावेशी होती है। इस कथन की दृष्टि से शिक्षा में किस पर ध्यान केंद्रित किया जाना चाहिए? ठीक है फ्रेंड्स, सो यहाँ पर स्वप्न यानी कि ड्रीम्स, विमत, विमत का अर्थ होता है मतभेद होना, अलग-अलग मत होना, और उद्घोषण किसी भी चीज़ का ढोंग करना, इन सब चीज़ों से रहित जो भी शैक्षिक पद्धति होगी वो कैसी होगी? निष्पक्ष होगी और समावेशी होगी। अगर इस कथन को हम ध्यान में रखें तो किस चीज़ पर हम सबसे ज़्यादा ध्यान केंद्रित करेंगे? वो है अधिगमकर्ताओं के गहन व्यक्तिगत संबंध सुनिश्चित करना। जब हम बालक में इन चीज़ों को उत्पन्न करेंगे, यानी कि अधिगमकर्ताओं के जो संबंध हैं, व्यक्तिगत संबंध हैं, उनको सुनिश्चित करेंगे, तभी इस प्रकार की शैक्षिक पद्धति का विकास हो पाएगा। ठीक है, सो इसका राइट आंसर है थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 56 है, निम्नलिखित में से कौन सा सही ढंग से प्रतिवर्त व्यवहार को परिभाषित करता है? प्रतिवर्त व्यवहार यानी कि रिफ्लेक्स बिहेवियर, ये आपने लर्निंग थ्योरी में पढ़ा होगा। तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स, एक ज्ञात उद्दीपक प्रतिक्रिया को निश्चित रूप से प्रकाश में लाता है। फॉर एग्जाम्पल, जब आप किसी भी मिठाई को देखते हैं या मिठाई की शॉप के सामने से गुजरते हैं तो आपके मुंह में पानी आने लगता है। तो यहाँ पर जो वो मिठाई आपको दिखाई देती है वो किसका काम कर रही है? वो एक उद्दीपक का कार्य करती है। और उद्दीपक क्या कर रहा है? आपकी जो प्रतिक्रिया है उसको प्रकाश में ला रहा है, यानी कि मुंह में जो पानी आया है वो इसी का ही नतीजा है। सो यहाँ पर second is the right answer. Next question देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 57 है, लागत लाभ विश्लेषण करने के लिए नीचे कुछ सामान्य सोपान दिए गए हैं। अब इनको आपको क्रम में लगाना है, कौन सा यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर आएगा, कौन सा सेकंड पर आएगा, कौन सा थर्ड पर और फिर फोर्थ पर। इसमें सबसे पहले देखिएगा, कार्यक्रम या परियोजना का स्पष्ट उल्लेख करना। जो भी हम प्रोजेक्ट बना रहे हैं या जो भी प्रोग्राम है उसको इस स्पेसिफाई करना या उसको स्पष्ट तरीके से उसका वर्णन करना, सबसे पहला स्टेप होगा डी। उसके बाद आता है कार्यक्रम या परियोजना के इनपुट और आउटपुट का मात्रात्मक रूप में वर्णन करना। उसके बाद आता है कार्यक्रम या परियोजना के इनपुट और आउटपुट की सामाजिक लागत और लाभ का अनुमान लगाना। फिर लास्ट में इन दोनों की तुलना करना। ये स्टेप्स होते हैं लागत लाभ विश्लेषण के अंतर्गत। ठीक है, सो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा second, D A B and C. Next question देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 58 है, 58 क्वेश्चन है, एक शिक्षक संबंधित ज्ञान के क्षेत्र में आत्मविश्वास प्रदर्शित करते हुए ई लर्निंग पोर्टल से पहुंच प्राप्त करके जानकारी प्रस्तुत करता है। इसमें निम्नलिखित में से कौन सा शामिल हो सकता है? सो फ्रेंड्स, कोई एक टीचर है जो जो कि ई लर्निंग पोर्टल से जानकारी प्रस्तुत करता है, यानी कि ई लर्निंग पोर्टल के थ्रू वो अपना कोई भी प्रेजेंटेशन देता है और वो इस चीज़ के लिए एश्योर भी है कि उसे सारी जानकारी खुद को है, ये चीज़ वो दर्शाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, अनुसूचित सूचना व्याप्ति यानी कि इन अप्रोप्रिएट इंफॉर्मेशन का कवरेज, तो ये तो नहीं हो सकता क्योंकि ई लर्निंग पोर्टल के थ्रू वो जानकारी दे रहा है, तो इसका मतलब वो रेलिवेंट होगी और उचित होगी। तो यहाँ पर सेकंड नहीं होगा। सामंजस्य और प्रासंगिकता का अभाव ये भी नहीं होगा। तकनीकी कौशल का अभाव भी नहीं होगा, क्योंकि तकनीकी कौशल का उसे नॉलेज है तभी तो वो ई लर्निंग पोर्टल को यूज़ कर पा रहा है। तो यहाँ पर बचा कौन सा? फर्स्ट, नैतिकता का पालन न करना। सो इसका राइट आंसर होगा वन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन है, निम्नलिखित में से किस भारतीय चिंतक ने समग्र शिक्षा की अवधारणा में अपना योगदान दिया है? इसमें योगदान दिया है श्री अरविंद ने। सो इसका राइट आंसर होगा फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी है, सामाजिक और भावनात्मक विकास की निम्नलिखित विशेषताओं में से कौन बचपन की अवस्था को दर्शाता है? यहाँ पर बचपन की अवस्था से तात्पर्य है बाल्यावस्था से, stage of childhood. So friends, इनमें से ऐसी कौन सी विशेषता है जो बाल्यावस्था के सामाजिक और भावनात्मक विकास को दर्शाती है? तो सबसे पहले ही हमारे माइंड में क्या नाम आता है? बाल्यावस्था का नाम लेते ही जिज्ञासा, क्योंकि ये एक ऐसी विशेषता है जो बाल्यावस्था में देखी जाती है। ठीक है, अब यहाँ ऑप्शन में चेक कीजिएगा जिसमें जिज्ञासा यानी कि डी पॉइंट नहीं है उसे एलिमिनेट कर दीजिए। ऐसा कौन सा ऑप्शन है? वो है फर्स्ट। नेक्स्ट दे, आगे देखते हैं हम लोग। इसके अलावा और कौन कौन सी विशेषता हो सकती है? माता पिता से वापसी की प्रवृत्ति, यानी कि इस अवस्था में बच्चे समाज में रहना यानी कि सामाजिक समूह में रहना ज़्यादा पसंद करते हैं, अपने विद्या स्कूलों में जाना शुरू कर देते हैं, जिससे कि वो माता पिता से थोड़ी दूरी बनाने रख बनाने लगते हैं। तो यहाँ पर ए भी इसकी विशेषता होगी और इसके बाद ई, भय और चिंता, ये भी बाल्यावस्था की विशेषता है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर राइट आंसर होगा fourth, A, D and E. So friends, आज की वीडियो में ये ट्वेंटी क्वेश्चंस थे। माफ़ी चाहूँगी देर से वीडियोस अपलोड करने के लिए, पर मेरी ये कोशिश रहेगी कि मैं जल्दी से जल्दी आपको एमसीक्यूज़ भी प्रोवाइड करा दूँ, जिससे कि आपके एग्जाम में हेल्प हो जाए। एग्जाम से पहले ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यूज़ आपको देने की कोशिश करूँगी। सो आप इसी तरह से हमारे चैनल के साथ बने रहिए। मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में। See you soon.